Top ten questions per day की इस वीडियो में आपका स्वागत है। ये आठवां नंबर का वीडियो है। ऑलरेडी सात वीडियो अपलोड हो चुकी हैं, जिनका एक प्लेलिस्ट है, आप प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं और सभी वीडियोस को वहाँ से देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन, और क्वेश्चन बहुत ही खूबसूरत है और इसमें कोई भी संदेह नहीं है कि इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। आपको एरर बताना है कि किस में एरर है, कहाँ पर एरर है। यहाँ पर he stated that he prefers tea than coffee. बताइए फटाफट, आपके सामने ऑप्शंस हैं कि इस पार्ट में एरर है, कि इस पार्ट में कि नो एरर है, या इस पार्ट में है, या इस पार्ट में है। चारों को खोल करके अलग-अलग रख दिया गया है ए बी सी डी में, ए बी सी डी में। आइए आपको हम बताते हैं कि कहाँ पर एरर है। देखिए एरर जो है यहाँ पर है then के साथ। एक चीज़ आपको नहीं पता होगा तो लिख लीजिएगा, जब भी प्रीफर आता है तो प्रीफर के साथ then का प्रयोग नहीं करते हैं। प्रीफर के साथ हमेशा टू का प्रयोग होता है। प्रीफर के साथ किस चीज़ का प्रयोग होता है? टू। प्रीफर टू याद रहेगा ना, प्रीफर टू। ऑप्शन यहाँ पर ए सही है। यहाँ पर जो है कि then को हटा देंगे, टू कॉफी हो जाएगा, है ना। He stated that he prefer tea to coffee, than नहीं होगा, है ना। चलिए याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कई बार आया। फिल इन the blank से एक प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने। They organised an event last month in dash with another company. तो देखिए, एक तो वो है ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, तो वो, वो का मतलब एक कंपनी ही होगी, और अनदर कंपनी मतलब दूसरी कंपनी को। तो एक कंपनी की दूसरी कंपनी के साथ क्या होता है, कोलैब होता है ना, कोलैबोरेशन, दो कंपनियों का मिलना। ऑप्शन डी हो जाएगा कोलैबोरेशन, ऑप्शन डी सही है यहाँ पर। In even last month in collaboration with another company, ठीक है, आगे बढ़ लीजिए। He dash to help me and called me a fool. क्या होगा यहाँ पर? Call, called me a fool. He, he offered, offered होगा? नहीं नहीं, कह रहा है कि उसने मेरे को बेवकूफ़ बोला ना, तो यहाँ पर देखिए ऑफर्ड नहीं होगा, थॉट भी नहीं होगा, डिनाई, डिनाई भी नहीं होगा। डिनाई का मतलब होता है ना, डिनाई का मतलब होता है जब कोई, अ, आपकी बात को खंडन करता है या ब्लेम करता है या चार्ज करता है, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन सी सही होगा dear student, refused, refused, he refuse to help me and called me a fool. ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। एक चीज़ मैंने आपको बताया था कि इंग्लिश में फ नहीं बोलते हैं, जैसे ये क्या है, इसका जब प्रोनाउंसिएशन करते हैं तो फ फ मतलब आपका जो लिप्स है ना वो सटेगा नहीं। प्रोनाउंसिएशन सीख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। तो जैसे आप बोलते हैं ना फादर, तो फादर नहीं होता है, फादर। जब भी फ बोलेंगे तो ये दोनों आपका जो लिप्स है ना वो सटेगा नहीं, बिना इसको सटाए बोलिए फादर, ठीक है। आप फादर बोलते हैं, गलत होता है प्रोनाउंसिएशन, है ना। तो वो फूल नहीं है, फूल कहेंगे तो ये वाला फूल हो जाएगा, फूल फूल कहेंगे तो ये गुलाब का फूल, कमल का फूल वाला फूल हो जाएगा, है ना। फूल, लिप्स आपके नहीं सटने चाहिए फ कहते समय। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, एक्स्ट्रा नॉलेज था आपके लिए। <clears throat> One who tries many fail but on who does not try never, ये तो सिंपल सी बात है, सक्सीड्स होगा, ऑप्शन सी सही होगा, सक्सीड्स, है ना। Who does not try never succeeds, option C सही होगा यहाँ पर, है ना। आगे बढ़ते हैं, ये क्या हो गया, आगे बढ़ लीजिए। The lady dash to be a close, ओहो, to be a close relatives of ours, क्या होगा, टर्न अप होगा ना, टर्न अप होगा, ठीक है, टर्न अप होगा। यहां पर कह रहा है ना कि हमने उस लेडी को अपना रिलेटिव पाया, रिलेटिव, टर्न अप का मतलब होता है अपीयर या सीम्स, रिलेटिव, ठीक है। उस, उस लेडी को हमने क्या पाया, अपना रिलेटिव पाया, टर्न अप होगा। वॉइस बताइए, वॉइस से क्वेश्चन है कि they believed that he lied, they believed क्या होगा यहाँ पर, देखिए ये जो है we believe that, ये तो क्या है, सिंपल सी बात है, ये क्या है, एक्टिव वॉइस है, क्या है, एक्टिव वॉइस है, है ना, ये एक्टिव वॉइस है। तो आइए मिलाते हैं। ऑप्शन बी जो है देखें, we believe that, ये तो एक्टिव का एक्टिव ही रख दिया है तो ये गलत हो जाएगा, ये नहीं होगा। He believed to, believed to नहीं, ऑप्शन ए भी नहीं सही होगा। अब ए और बी दोनों हट गया तो बताइए सी सही होगा कि डी सही होगा। सी में देखिए it was कर दिया है ना, it was नहीं होगा, ऑप्शन डी तब सही हो जाएगा। He was believed to have lied, ठीक है, तो ऑप्शन डी सही होगा। कोई डाउट, कोई डाउट नहीं होना चाहिए यहाँ पर, बहुत ही सिंपल तो है। आगे बढ़ लेते हैं, अगला बताइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने है। स्पॉटिंग the error से दो खूबसूरत क्वेश्चन आपके सामने हैं, दोनों अलग-अलग क्वेश्चन हैं, दिख एक साथ रहे हैं जरूर, लेकिन क्वेश्चन दोनों अलग-अलग हैं। एक क्वेश्चन ये और एक क्वेश्चन ये। बताइए, his dishonest acts have made his parents be heads in shame. Shame का मतलब क्या होता है?
शर्म होता है ना, उसके करतूतों ने उसके माता पिता का सिर क्या कर दिया, झुका दिया। झुका दिया तो बेंट, बेंट नहीं होगा, यहाँ पर बेंट नहीं होगा, बेंड होगा ना, बी ई एन डी, क्या होगा, B E N D, bend, है ना। आइए दूसरा देखते हैं, नो स्ट्रॉन्गर अ फिगर। यहाँ पर देखिए जो हैब है तो हैब को मत सोचिएगा कि पहला वाला गलत है, ये हैब एक्ट्स के लिए है ना, बहुत सारे एक्ट्स हैं, उसकी जो करतूतें हैं, करतूतें, बहुत सारी करतूत है उसकी, ठीक है। आइए दूसरे पढ़ते हैं, no stronger a figure than his, his is prescribed in the history. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि इतिहास में इतना मजबूत व्यक्तित्व किसी का नहीं रहा है ना, हिस्ट्री में। तो यहाँ पर सिंपल सा आइडिया है, देखिए आप यहाँ पर देखिए, इन द नहीं होगा, द गलत है, इन हिस्ट्री होगा ना, इन हिस्ट्री होगा, क्योंकि इन द हिस्ट्री ये आर्टिकल सीडर है, द हिस्ट्री का मतलब कोई खास इतिहास की बात नहीं हो रही ना, इन जनरल हिस्ट्री है, इन जनरल हिस्ट्री है, तो द नहीं लगेगा यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, साइनोनिम बताइए, ये जो वर्ड आपके सामने दिख रहा है पेरीफेरल। पेरीफेरल का मतलब होता है ना जो चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब एक्स्ट्रा है। पेरीफेरल डिवाइसेस होती हैं, जैसे आप अपने कंप्यूटर में या कंप्यूटर में पेन ड्राइव लगाते हैं तो वो एक्स्ट्रा है ना, वो कंप्यूटर के अलग से लगता है, या चीप वगैरह लगाते हैं तो एक्स्ट्रा है, पेरीफेरल। तो इन इन्हें इसेंशियल होता है, ऑप्शन ए इसका प्रोनाउंसिएशन हो गया इसेंशियल, है ना, इसेंशियल। सरकमफेरेंस का मतलब, सरकमफेरेंस इसका मतलब तो परिधि होता है ना, बाकी सब तो आसान है, इंपॉर्टेंट, मिडिल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला बताइए, इसका साइनोनिम बताइए, इनटॉलरेंस। ये आपको ज़्यादातर न्यूज़पेपर में देखने को मिल जाएगा शब्द जो है इनटॉलरेंस, इसका साइनोनिम बताइए। इनटॉलरेंस का मतलब होता है ना कि आप दूसरों के व्यू को स्वीकार नहीं करते हैं, है ना। तो यहाँ पर पार्शियलिटी हो जाएगा, ऑप्शन सी सही है। पार्शियलिटी का मतलब होता है अपने विचारों को प्राथमिकता देना। इनटॉलरेंस में यही होता है ना, अपने विचारों को प्राथमिकता देते हैं लोग, दूसरे के जो पॉइंट्स, दूसरे के जो विचार हैं, व्यूज़ हैं, उनसे सहमत नहीं होते हैं। बाकी सब तो आसान है। ये जस्टनेस का मतलब समझ लीजिए, जस्टनेस का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ना पक्षपात नहीं करना, है ना, कोई भी पक्षपात नहीं करना, पक्षपात समझते हैं, ठीक है। तो बस आज के लिए इतने ही, दस तो हो ही गए। आप बताइएगा कि समझ में आया कि नहीं। और बाकी आप इस प्रकार के क्विज अगर सॉल्व करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम स्टोरी में मैं डेली क्विज डालूंगा, मैंने आपको बता दिया है, इसका मैं टाइम टेबल भी सेट कर दिया हूँ, सुबह ही ज़्यादातर डालूंगा। तो the Sudheer Pandey search करके आप इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं और इस प्रकार के क्विज जो है आप वहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं, सही पर टिक कर सकते हैं, है ना। बाकी अपनी राय कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।